Hello everyone, I am Gaitri Sarma, welcome back to my channel Genius Classroom with Gaitri So last video में हमने देखा था Payback Period Method with Non-Discounting So आज हम वीडियो में देखेंगे और different different cases देखेंगे, 4 cases देखेंगे आज हम देखेंगे Discounted Payback Period Method अगर discount आपको मिला होता है तो किस तरीके से आपको solve करना है Now project A has a initial investment of 3.5 lakh Its cash flow for 4 years, 4 साल के लिए और इतना आपका initial investment है As rupees, इतना rupees, 4 साल में इतना rupees वो आपका cash flow दिखा रहा है Now determine the discounted Payback Period, assuming the discount rate is 10% per annum तो हमको जो जो चीजें लिदी हुई है वो है initial investment, cash flow in different different years And year are, there are 4 years and आपके पास discount है 10% per annum तो हमने एक table बना लिए जिसमें हम show करेंगे कि कि इस तरह से discount payback period हमें एक discount payback period क्योंकि 10% का discount पहल हर साल मिला है तो उसे calculate करने का एक formula है आपका कि 1 upon 1 plus R का whole N ठीक हो गया, तो N क्या है, N is a number of years, R क्या है, discount rate and आप इसको calculate करेंगे per year का, वो कैसे करेंगे अभी देखते हैं Now, यहाँ, जैसे हम पहले निकालते आ रहे थे, CFAT निकालते आ रहे थे यहाँ पर हमारा discounted CFAT है, और discounted CFAT निकालने के लिए आपका जो formula है, वो है जो आपके CFAT आपको हर year में दिये हैं उससे into करिए आपका discount, तो आपका CFAT and cumulative CFAT हम निकालेंगे then उसके बार हमारा discount payback period मतले कितने year में या कितने year plus month में आपका return मिल जाएगा आपको 3.5 lakh उसे find out करेंगे, चीक है, तो मैंने यहाँ पर years लिख दिये हैं, CFAT लिख लेते हैं तो first year में मेरे को CFAT मिला, 1 lakh 20,000, second year में मिला मुझे, 1 lakh 50,000 third year में मिला 1 lakh 8,000 रुपीज and fourth year में मुझे मिला 90,000 छीक हो गया, इतना इतना मुझे CFAT निकल गया है, now discounted payback period, payback factor at 10% मुझे हर साल का निकालना है, तो मैं कैसे निकालूंगे, पहले में discount rate निकाल लेती हूँ discount rate कैसे निकलेगा and n, n कितना हो गया, number of years, तो यह तो मेरे पास, sorry, कितने हैं, 1, 2, 3, 4, 4 years दिये हूए हैं यहाँ पर मुझे, now discounted rate आपको 10% दिया है, तो आपको इसको value में find out करेंगे, तो सीधा-सीधा कितना निकलता है, 10% upon 100 and it will be year 0.1% ठीक हो गया, 0.1 आपका R की value find out हो गयी है, now next मुझे discounted rate निकालना है, तो मैं यहाँ पर लिखूंगी, 1 upon 1 plus 0.1 and number of years पहला साल, तो यहाँ पर 1 आगया, तो इसकी value क्या है आपकी point, जब आप इसको calculate करेंगे, calculate करके 1 upon 1.1 आएगा, इससे divide करेंगे, 909 आपका यह value आएगी, ठीक हो गया, next जब आप इसको same as it is, second year के लिए निकालोगे, तो 1 upon 1 plus 0.1 ऐसे ही रहा, क्योंकि rate हमारा change नहीं हो रहा, discount rate सेम रह रहा है, और number of years कितने होगे, 2 साल, तो 2 साल जब हम इसे करेंगे, तो point something, यह क्या हो जाएगा, 1 upon 1.1, तो यह square हो गया, square करेंगे 1.21, और इससे divide करेंगे, तो आपका कितना calculation, आप calculator से भी कर सकते हैं, मोबाइल से भी कर सकते हैं, यह कितना हो गया, 0.826, ठीक है, नो 3rd के लिए भी same as it is निकलेगा, 1.1, लेकिन यहाँ पर क्या आजाएगा, cube आजाएगा, तो इसका answer कितना हो गया, point, अच्छा, इसको ऐसे लिख जाते हैं, 1, 1.1 का cube, 0.751, ठीक हो गया, नो 4th year के लिए, 1 upon 1 plus point का number of years, 4 हो गया, तो यहाँ पर कितना आगया, 0.683, 0.683 आगया, ठीक है, आप इसे calculator से भी कर सकते हैं, खुद कर रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है, now, CFAT निकालने के लिए, आपका क्या करना है, जो आपका CFAT, discounted CFAT निकला है, तो CFAT into, आपका discount, आप ऐसे ही तो निकालते हैं, discount, discount, ठीक हो किया, जैसे आपके दिया है, और discount इतना मिलेगा, तो उसमें से उसको into करके निकाल लेते हैं, तो इसमें से इसको into करके आपका निकलेगा कितना value, आप calculator से कर सकते हैं इसको, 109080, I think multiply करके यही निकल रहा है, one second, let me check, yes, okay, now you will multiply this by this and you will get 123 and 900, ठीक हो गया, next, अपने इससे इसे multiply करा, you will get 81,108, I think यही है, 108 निकल गया, then 90 into this, यह तो easy है, 61 and 4, 70, आपका discounted CFAT निकल गया, cumulative CFAT आपको बहुत अच्छे से आता है, आप क्या करेंगे, first में तो आपका कुछ discounted कुछ नहीं आए, same as it is, लिख लिया यहाँ पर, next, you will add this by this, तो आपका add करके निकल गया यहाँ पर, 0091 and 23, यही निकला है, 22, 3 to 900, ठीक हो गया, let me check it, yes, now next, आपने इसमें आपको add कर देना है, 81 and you will get 3, 1, 4, 0, 8, 8, ठीक हो गया, then you will add this by this, आपका आगया, 8, 5, 5, 5 and 7, ठीक हो गया, यहाँ तक हमारी cumulative, यह discounted TF80 हमने निकाल लिया, तो कुछ आपकी value यह आई, now, अब इसे में थोड़ा rough कर लेती, क्योंकि calculation हमें यहाँ पर करनी है, अब आपके पास निकालना है, discounted payback period consume, तो आप जैसे हमने non-discounted payback period पिछले कुछ questions में किया था, same as it is, यहाँ पर भी करेंगे, यहाँ पर करने के लिए आप क्या करेंगे, देखेंगे, आपका initial investment क्या था, इसी का तो return चाहिए, initial investment आपका है, 3.5 lakh, 3.5 lakh है, अब क्या मुझे कितने years में 3.5 मिल जा रहा है, जब मैं इसको देख रही हूँ, तो यहाँ पर मेरेको 1 lakh something मिल रहा है, second year में, third year में 3 lakh 14,088 रुपीज करके मिल रहे हैं, now जब हम next यहाँ पर आते हैं, तो 3,000, 75,500 लेकिन मुझे तो सिर्फ क्या चाहिए, 3.5 lakh, मतलब 3,50,000 ही चाहिए, 3,50,000 क्या है, यह ज़्यादा हो रहे, यह कम है, तो इतना तो मुझे यहाँ से मिल जा रहा है, तो मैं इसे देख लेती हूं, initial इसे lakh, इस तरीके से लिख लेती हूं, 3,5, 3,50,000 रुपीज मेरा initial investment है, 3 साल में मेरे को कितना मिल चुका है, 3 years में, 3,1,4,0,88, इतना मिल चुका है, इस से इसको मेरे को माइनस करके पता लग जाएगा कि मेरे को कितना और चाहिए, तो कितना और चाहिए मेरे को, something, 2, इतने सही निकला, 1, yes, 2, sorry, sorry, 1, then, 9, 5, 5, 4, तो मेरे को कितना और चाहिए, 45,912, तो तीन साल मेरे को, इतना मिल चुका है, 3,44,088, इतना मेरा भी, बचा हुआ है, तो मैं, तीन साल मेरे मेरे को मिल चुका है, चौतह साल में, जैसे ही गई तो, मैंने देखा कि, यहां पर 3, 7, 5, 5 है लेकिन मेरे को अभी कितनी जरुवत है या इसे इसे देखेंगे यह तो एक साल का हुआ ना तो इसे देखेंगे तो यहां पर 61 है जब कि मुझे 45 चाहिए तो 61 वाला कितने साल का है एक साल का है It means how many months 12 months 12 months का है तो ये कितने मन्थ का है तो 45, 9, 1, 2 in how many months कितने मन्थ में मुझे मिल सकता है कितने मन्थ में मिल सकता है तो आप क्या करेंगे cross multiply कर देंगे तो cross multiply करके यहाँ x चला गया इससे इसको multiply कर लिया तो इससे इसको multiply करके 550944 आपका कुछ multiplication करके यह value आजाती है multiplication करके आगई now x की value यहाँ है x के साथ तो यह multiply में है तो divide करके यहाँ चली गई now it will divide 61470 तो जब इससे हम divide करते हैं तो कुछ value आपके आती है 8.9 and something something कुछ तो हमने पहली desert यहाँ पर ली 8.9 तो मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया है कि जब आप पॉइंट से के बाद value 5 या 5 से बढ़ी आती है तो we will do its इसको round off कर लेते हैं तो हमने इसको round off करा तो कितना month आ गया 9 month तो आपका जो payback return value है तो वो हमको कितने में मिली answer कितना आया हमारा discounted payback period is in कितने कितना हो गया time 3 years and 9 month ओके are you getting my point क्या है ये 3 साल 9 मेहने में मुझे 3.5 lakh rupees मिल जाएंगे वापिस जब आप discounted payback period method का भी इस्तमाल यहाँ पर करते हैं ठीक हो गया हमने सारे के सारे cases आपके payback period method के करे थे 4 cases थे उनको भी solve किया then उसके बाद हमने एक और कर लिया अगर discounted payback period method की बात होती है now next video में हम बात करेंगे ARR की पहले हम देखेंगे कौन-कौन से formula होते हैं कौन-कौन से company कौन-कौन से formula इस्तमाल करके अपना value निकालती है उसे देखेंगे और then उसके बाद next video में questions उसके करेंगे related, original and discounted दोनों को तो प्लीज चैनल को like करते रहिए subscribe करते से जादे से जादा share करिए, देखिए और thank you so much अभी तक जो भी आपने जितने भी subscriber हैं, unsubscriber हैं जिन्नों ने भी मेरी videos को देखा है like करा है, thank you झाल